हेलो दोस्तों तो आज मैं आप लोगों को माइक्रोवेब के बारे में जनकारी दूंगा कि उसका जो पार्ट्स है ठीक है कि वो चेक कैसे करें हूँ कि खराब है यह सही है हमको कैसे पता चलेगा ठीक है यह मुश्टली यहीं पार्ट्स होता है जो हम लोग नर्मली रिपेरिंग में यूज करते हैं क्योंकि अब उसका पाइनल बोड खराब होगा या टच बटन खराब होगा तो लोग तो हम लोग उसको नहीं छूते हैं और सब खराब हो गया तो समझ लोग इसको अब लोग कैंसे मतलब स्क्रैप में डाल देते हैं ठीक है तो मुश्टली हम लोग यहीं रिपेर करते हैं यह चेंज करते हैं एक माइगनेट हो गया यह यह आपका ट्रांसफर्मर हो गया यह आपका कैपसिटर हो गया यह आपका बल यह आपका auto cut हो गया यह आपका switch हो गया यह दो switch है आपका एक होता है open switch open करते हैं वाला switch और एक होता है close switch तो open switch का मतलब कि हम उसको open करेंगे तो उसका जो अंदर heat करता है वो full cut हो जाएगा मतलब बंद हो जाएगा और यह खोता है close switch तो यह जब तक हम close नहीं करेंगे तब तक चाहें कितना भी कोशिश कर ले open को हम heat नहीं कर सकते ठीक है तो यह दो switch होता है और यह एक फ्यूज है ठीक है जो mostly use होता है तो एक एक करके हम step by step एक करके चेक करेंगे उसके बाद से तो पहले हम magnet चेक करेंगे ठीक है कि magnet को हम कैसे चेक करते हैं तो ध्यान से देखिए आप ताकि आपको अगर कोई microwave को repairing करना हो तो बाद में आपको दिकत ना है एजली आप रिपेर कर सके ठीक है तो पहले क्या करेंगे कि हम के मalg Tiमीन लेंगे मल्थी मिट blink Meg मोर्थ में लेकर उसको कंटीनुटी पर सेट करेंगे इसको कि उसके बाद से क्या करेंगे कि मंट्री मिटर क disability रहे लगा तो तो हम इस एक इस वाले पूल पे लगाएंगे और दूसरा इस वाले पे लगाएंगे तो इस पे हम को क्या कि कांटिन्यूटी बताना चाहिए अगर यह कांटिन्यूटी नहीं बताएगा तो समझो कि यह मैगनेट खराब है आपका ठीक है मैं चेक करता हूँ प्रब्लम हो रहा है देखिए देख रहे हैं कांटिन्यूटी बता रहा है तो यह आपका मैगनेट सही है ठीक है और प्लस आपको बोडी पे वीचेक करना पड़ेगा यह जो बोडी है इसका यह वाला एक पोल इस पे कोई किसी पे भी पोल पे दे सकते हैं एक इस पे या इस और प्लस एक इस पे तो यह अगर इस पे भी अगर कांटिन्यूटी बताता है तो समझो खराब है ठीक है तो यह देखिए यह पोल हो गया और एक यह हो गया तो देखिए यह नहीं बता रहा है तो यह अपना सही है खराब नहीं है ठीक है देखिए मैं एक मेरे पास खराब अब उसको चेक करके आप दिखाता हूँ, ठीक है, देखिए मेरे पास खराब है, ठीक है, ये देखिए, ये हो गया, और ये हो गया, देखिए, कांटिन्यूटी बता रहा है इसका, अब फिर अब क्या करेंगे, कि इसको एक बोड़ी पर चेक करेंगे, एक पोल इसको और एक बोड़ी पर, देखिए, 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 इसका भी कांटिन्यूटी बता रहा है, यानि चेक करने का एक जाएम इजली तरीका है, अगर आप मैगनेट को नहीं पता है, कि चेक कैसे करेंगे, कि हमको खराब है, कि सही है, कैसे पता चलेगा, तो आप इजली चेक करेंगे, एक पूल, इसपे वो करेंगे, और एक इसपे करेंगे, अगर कांटिन्यूटी बताता है, बोड़ी पर और इसपे, तो समझो की खराब है, तो खराब है, तो आप जाहिर से बात है, कि चेंज करेंगे, तो सही हो जाएगा, उसके बाद से, अब हम ट्रांसफर्मर को चेक करेंगे, कि ट्रांसफर्मर कैसे चेक करते हैं, ठीक है, तो यह अपना ट्रांसफर्मर है, ठीक है, देख रहे हैं, ट्रांसफर्मर है, यह अपका दोनों पूल है, तो यह दोनों पे चेक करेंगे हम, यह देखिए, इसपे भी कांटिन्यूटी बताना चाहिए, अग और नहीं बताएगा तो समगहिए कि Kpeace की सदे लिए ही क्या इसकी इस दखिए लिए ककी करना चाहिए विल्टेên City बाता है तो समीजए किull değer ख्राब ठीक है प्लस इस साइड भी चेक करते हैं ठीक है यह देखिए एक इसमें और एक इसमें एक इसमें देखिए यह जो अपना यह है डाल दिया हूं फिर इसमें चेक करेंगे यह देखिए मैं इस वाले पूल पर दूसरे वाले पर अगर कांटिनुटि बताएगा तो समझिए किस वही है ठीक है देखिए इसके बाद इस बूड़ी पर टच करना चाहिए अगर इस में बताएगा तो समझिए टाश्फ़र मर खराब है प्लस यहां से चेक करिए देखिए जैसे इक इ इस वाले पोल पर अगर यहां भी बताएगा continuity तो समझेए कि यह टार्श्फरमर खराब है क्यों क्योंकि इसको देखिए आपको दिखा रहा हूं कि देखिए यह सेप्रेट सेप्रेट है यह वाला जो कोईल है यह सेप्रेट है और यह जो यह वाला दिख रहा है यह वाला यह वाला इस टाइब का वह वाला सेप्रेट है और यह वाला सेप्रेट है तो त्यूनों अलग अलग बताना चाहिए एक साथ नहीं बताना चाहिए तो यह आपका अट्रास्फार्मर हो गया उसके बाद से अब आते हैं यह आटो कोट पर है कि हम आटो कोट के कई से पता चले कि खराब है या सही है ठीक है देखिए आटो कोट को चेक करते हैं हम कि देखिए कांटिन्यूटी से एक पूल इसमें से डाले हुए है यह वाला मल्टिमीटर के वायर में यहां पर फिर यह वाला पर चेक करेंगे डालके अगर कांटिन्यूटी बतायागा तो समझे कि आपका आटो कट सही है देखिए कांटिन्यूटी बता रहा है तो यह आपका आटो कट सही है अगर यह कांटिन्यूटी आपका नहीं बताता तो समझे कि आटो कट यह खराब है आपका ठीक है अगर यह कांटिन्यूटी नहीं बताता तो समझे खराब है फिर चेंज करिए उसको फिर जाके आपका ओवेन वर्क करेगा तो ये सही हो गया ये चेक हो गया टास्फार्मर चेक हो गया आटो कॉटिज चेक हो गया मैगनेट चेक हो गया अब भी क्या करेंगे हम स्यूज चेक करेंगे तो क्या कि स्यूज चेक करेंगे हम देखिए तो ये वाला क्या है कि ये कुलोज वाला अब मैं इसको जब स्यूंच को पूस करूँगा तो यह बंद होगा, ठीके, तो अगर यह वाला पूस करने पर भी continuity बताए, तो समझे कि यह भी खराब है, देखिए मैं पूस करूँगा, तो यह क्या होगा कि बंद हो जागा, continuity नहीं बताएगा, यह देखिए, देख रहें, फिर ओपेन करूँगा, यह continuity बताएगा, फिर बंद करूँगा, तो continuity बंद हो जाएगा, फिर ओपेन करूँगा, तो फिर बताएगा, फिर से मैसे है, यह वाला क्या है कि ओपेन, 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 ओपेन सिविच है, इसको मैं पूस करूँगा, तो ओपेन होगा, और इसक चेक करेंगे, सेम ही, डिफ्रेंट नहीं है, तक ही पदा चले, एक open में दो स्यूच लगदा है, ठीक है, एक open और एक close, दोनों को आपको तरीका मालूम होगा है, चेक करने का, एक को push करेंगे, तो close वाला open, ऐसे दिखाएगा, ठीक है, अब आते हैं, diode चेक करते हैं, कि diode को को से हम चेक करेंगे, तो देखिए, देखिए, diode हो कैसे चेक करते हैं, अगर यह हम इसको continuity चेक करेंगे, अगर यह continuity बताएगा, तो समझे कि यह खराब है, अगर continuity नहीं बताता है, तो समझे कि diode सही है, ठीक है, तो अब चेक करेंगे, अगर continuity बताएगा, तो खराब है, यह न दाल रखा हूं और यह वला यहां पर सटा रहा हूं लेकिन आपका continuity नहीं बता रहा है अगर continuity बता था तो समझेए कि डायोट खराब है आपका तो इसलिए डायोट को हम ऐसे चेक करते हैं अब फिर अब आपको बलन पड़ गया कि डायोट कैसे चेक करते हैं अब फिर हम क्या करेंगा कापसीटर को चेक करेंगे कापपाशिटर कैसे चेक करते हैं यह देखिए एक है केज़ देखिए इस पे भी है और देखिए यह जय से और देख रहे हैं इस फेले सब्सेती आध आध्या चाहर पॉल लिए दूसरा पूल इधर है ठीक है तीसरा पॉल इदेर है चौफा पॉल इदेर है तो कापस्टीटर को tiene पे check करते हैं देख़िए अकर Rock а anti nute बतायगा तो समझ्दिए कि okay है अगर नहीं बताएंगा तो समझ्द है गताव है यह देखिए देख रहें कांटिन्यूटी बता रहा है यह यह आपका कापसिटर यह दोनों तरफ का चेक करनों उसके बाद यह देखिए देखिए आपका कापसिटर सही है बोड़ी पर भी चेक करना पड़ेगा दोनों पूल यहां के बाद यहां अगर बताता है अगर यह है continuity नहीं बताएगा तो समझे है खराब है पलस यहां भी continuity बताएगा यहां भी continuity बताएगा तो समझे अगर यहां भी continuity बताएगा फिर यहां भी continuity बताएगा तो समझे कि कापाशीटर खराब है नहीं तो यहां भी कांटीन नहीं बतायेगा फिर भी पता चल जाएगा कापाशीटर खराब है तो कापाशीटर को हम इसे चेक करते हैं ठीखेप अब बचा अपना यह फ्यूज, फ्यूज को तो आपको साध मालूम होगा कुज को दोनों तरफ वो वो करके फिर चेक करते हैं फ्यूज को हम ठीक है तो देखिए यहां है तो देखिए एक फूज के अंदर डाल रखा हूं वायर पर इसके और इसको टॉच करूँगा अगर कांटिनुटी बताएगा तो समझे की फ्यूज सही है इसका अगर नहीं बताएगा तो खराब है आप प्यूज करतों सही हो जाएगा तो इसर डेखिये और डेखिये जी यह थे अगसे में यह बता तक यह कांटिनुटी बता रहा है अगि यह तो इसके बादब कि पूज भी सही है अगर यह व्यूज मता अज़ा लूज नहीं तो फिर आप चेंज करोगे सही हो जाए और आपका ओविन, तो ऐसे फ्यूज को हम चेक करते हैं, तो इसके बाद बचा बल्ब, ठीक है, तो बल्ब को भी कांटीनूटी पे चेक करेंगे, अगर नहीं बताएगा, तो समझो भी खराब है, बताता है, तो सही है, तो देखो, दो पोल है इसमें भी, एक पोल उपर, एक पो करेंगे इसको, ठीक है, यह देखिए, तो देखिए, बता रहा है, यह देखिए, यह आपका बल्ब भी सही है, तो बल्ब को हम ऐसे चेक करेंगे, एक पुल यहाँ पर टाच करेंगे, ठीक है, यह देखिए, एक पुल यहाँ पर टाच करेंगे, और दूसरा पुल यहाँ पर, गर कांटिन्यूटी बताएगा, तो समझे कि यह सही है, नहीं बताएगा, तो समझे खराब है, ठीक है, तो ऐसे ही चेक करते हैं, दोस्तो, मेगनेट का जो पार्स होता है, मेगनेट हो, ट्रांसफर्मर हो कापासीटर हो, कोईल हो, ठीक है, तो इस तरीके से हम चेक करके अपना जो मैक्रोविब होता है, वो सही कर सकते हैं, ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं, फिर नए वीडियो में, जल्द ही में, ओभेन को रिपेर कैसे करते हैं, उस पर वीडियो लाऊंगा, ठ ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, तो प्लिज सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको मेरा जो भी नया वीडियो आए, वो आपको नोटिफिकेशन आपको मिले, तो बस अभी के लिए इतना ही, बाई